अब मेरे ही दोस्त की फीस में और मेरी फीस में 10,000 का डिफरेंस है फिर दोस्तों आप देख रहे हो L4 LPU और भाई मैं आपको एक बहुत ज्यादा important information देनी मतलब के skip कर गया था या फिर मान लो के वो बतानी बहुत ज्यादा जरूरी है तो जो लोग preparation कर रहे है LPU nest देने की LPU college में admission लेने की या फिर अभी entrance देने वाले है LPU में admission लेने के लिए तो भाई यहाँ पर जो सबसे important चीज होती है वो होते है phases LPU nest conduct होता है तीन phases में first phase second phase third phase अब इनका फाइदा गया है देखो पहले आओ पहले पाऊ वाला scene है अगर आप first phase में admission लेते हो LPNS देते हो तो आपको maximum जितनी भी किसी course में मिल सकती scholarship वो मिलती है maximum means के 30-40% तक scholarship मिलती है first phase में आप जैसे ही time गुजरता जाता है उसके बाद आपकी scholarship भी हाँ पर कम होती जाती है first phase में आपको सब्सक्राइब 30% मिल लिए second phase में वही scholarship हो जाएगी 25% और third phase में वही 20% तो फिर बाद में लोग कहते है यार अगर इस चीज़ का पहले पता होता तो बहुत जादे benefit हो जाता है अब मेरे ही दोस्त की फीस में और मेरी फीस में 10,000 का डिफरेंस है क्योंकि मैंने फर्स्ट फेस में एल्पीनेस्ट दिया था और उसने थर्ड फेस में एडमिशन लिया था तो यह डिफरेंस अब आप बोलो है कि भाई हम यह सब चीज करतो ले बट वेर कुछ आपको एडमिशन के टाइम एडमिशन ले ले लेना है तो यह सबसे बैटर है अब एडमिशन के लिए एल्पीनेस्ट होता है जिन लोगों को नहीं पता एल्पीनेस्ट का लिंक मैंने डिस्क्रिस्चन में डाल रहा है उसमें यह benefit होगा कि इस लिंक से फों फिल करने पर आ जो गर्ल्स है उनके लिए 250 और जो बॉइस है उनके लिए 500 और जल्दी से जाओ लगा देना यह वाला को अपने दोस्तों अगर कर सकते हो तो और जिन लोगों को एल्पीनेस्ट के बारे में नहीं बता के क्या होता है किस तरह देना होता है तो आप मेरी यह वाली वीडियो में